Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाने वाले हैं Matar Ki Sabzi. तो सबसे पहले कढ़ाई को गरम करना है। एक चम्मच डालेंगे तेल। तेल गरम होने के बाद डालना है प्याज। दो प्याज को रफली चॉप किया है, डाल देंगे। एक इंच अदरक का टुकड़ा कटा हुआ, दस बारह लहसुन की कलियां डाल दिया है। दो कटी हुई हरी मिर्च तीखी वाली है। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाना है। दो तीन मिनट के लिए इसे भूनना है, हल्का सा कलर आएगा। ये देखिए, दो तीन मिनट हमने भून लिया है, हल्का सा कलर आ चुका है प्याज को। अभी इसमें डाल देंगे टमाटर। ये दो टमाटर है रफली चॉप। टमाटर डालने के बाद अच्छे से मिलाना है। टमाटर डालने के बाद अच्छे से मिक्स किया है। अभी इसमें डालेंगे नमक एक चम्मच। नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देना है। चलिए अब इसे ढक देते हैं। इसे लिड से ढककर धीमे आंच पर पकाना है टमाटर सॉफ्ट होने तक। ये देखिए, टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। लिड को हटा देते हैं, चेक करते हैं। ये देखिए, टमाटर अच्छे से गल चुके हैं। अभी इसकी हमें पेस्ट बनानी है। इसे मिक्सी जार में निकाल दे निकाल देते हैं। ये देखिए, मिक्सी में पीसकर इसकी इस तरह से बारीक एकदम फाइन पेस्ट बना ली है। उसी कढ़ाई का यूज़ किया है। गैस ऑन करके कढ़ाई रखकर दो चम्मच बड़े तेल डाला है। तेल अच्छे से गर्म करना है। एक चम्मच डाला है जीरा और पीसी हुई पेस्ट डालनी है। पेस्ट डालने के बाद अच्छे से मिला देना है।
ये देखिए, इस तरह से अच्छे से मिक्स करना है और इस मसाले को 10-12 मिनट के लिए तेल छूटने तक हमें भून लेना है, थिकनेस आने तक इस तरह से ढक देना है। ये देखिए, 10-12 मिनट हमने इसे भून लिया है अच्छी तरह से ढककर धीमे आंच पर। देख सकते हो आप, थिकनेस आ चुका है, ऑयल भी अलग हो रहा है। अभी इसमें डाल दिया है एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च की पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच हल्दी। अभी मसाले डालने के बाद अच्छे से भून लेना है, अच्छी तरह से मिक्स करना है सारे मसाले। देख सकते हो आप, मसाला अच्छे से भून लिया लिया है तो फिर इस तरह से थिक हो जाता है। इसे भूनना बहुत ज़रूरी है मसाले को अच्छे से, तभी स्वाद आएगा। चलिए मसाले को भी हम 2-3 मिनट के लिए ढककर रख देते हैं धीमी आंच पर। लीड को हटा दिया है। ये देख सकते हो आप, सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं और मसाला भी ठीक हो चुका है। ऑयल देख सकते हो आप, अलग हो रहा है। यहाँ पर मैंने डाला है एक ग्लास गर्म पानी। पानी डालने के बाद अच्छे से मिलाना है। ये देख सकते हो आप, यहाँ पर एक चम्मच और नमक डाला है मैंने, स्वाद अनुसार डालना है। एक चम्मच गरम मसाला डाला है। गरम मसाला नमक डालने के बाद अच्छे से मिला देते हैं फिर से। अभी यहाँ पर मैंने लिया है दो कप फ्रेश मटर। फ्रेश मटर को डाल देते हैं। अभी सर्दी के मौसम में फ्रेश मटर इजीली अवेलेबल होते हैं, तो फ्रेश मटर का यूज़ करें। मटर डालने के बाद थिकनेस आने तक, मटर हल्के से सॉफ्ट होने तक पकाना है। ये देख सकते हो आप, सब्ज़ी हमारी सर्व करने के लिए तैयार है। थोड़ा सा थिकनेस भी आ चुका है। ये सब्ज़ी बहुत ही डिलीशियस बनती है। देख सकते हो आप, होटल के मटर पनीर से भी टेस्टी बनती है। इजीली हम इसे घर पर बना सकते हैं।
बिना पनीर के भी ये सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है फ्रेंड्स और बहुत ही टेस्टी बनती है, बनाना आसान है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करें प्लीज़ और शेयर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ।